Welcome to Lifescience Beast. मेरा नाम है सौरभ और आज हम बात करेंगे Griffith's experiment के बारे में। Griffith's experiment पढ़ने से पहले कुछ बातें मालूम होनी चाहिए, जैसे कि आज हमें पता है कि डीएनए एक जेनेटिक material है। जेनेटिक material कहने का मतलब लिविंग बींग्स के अंदर वो मॉलिक्यूल जो एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में सूचनाओं को ट्रांसफ़र करता है, जो कि डीएनए है। लेकिन आज से सौ साल पहले हमें ये नहीं पता था वो material कौन सा है। उसे पता लगाने के लिए एक सीरीज ऑफ साइंटिस्ट ने experiment स्टार्ट किया, जिसमें सबसे पहला नाम आता है फ्रेडरिक ग्रिफिथ का। ग्रिफिथ 1928 में डिप्लोकोकस निमोनी नाम के एक बैक्टीरिया पर transformation experiment किया, जिसकी आज हम बात करने जा रहे हैं। हालाँकि इन्होंने ये प्रूफ नहीं किया था कि जेनेटिक material डीएनए ही है, लेकिन इन्होंने एक नींव रखी थी इस दिशा में। बाद में इन्हीं के experiment को एक्सटेंड किया गया अदर साइंटिस्ट के द्वारा और पता लगाया गया क्या है जेनेटिक material. बात कर लेते हैं ग्रिफिथ के experiment की। ग्रिफिथ अपने experiment को करने के लिए डिप्लोकोकस निमोनी नाम के बैक्टीरिया को चूज किया, जिसका आज नया नाम स्ट्रेप्टोकोकस निमोनी है। इस डिप्लोकोकस निमोनी के दो स्ट्रेन थे, विरुलेंट स्ट्रेन और एविरुलेंट स्ट्रेन। सबसे पहले बात करते हैं विरुलेंट स्ट्रेन की। विरुलेंट स्ट्रेन का मतलब वो एक डिजीज काजिंग बैक्टीरिया था, डिजीज काजिंग स्ट्रेन था, जो कि निमोनिया डिजीज काज कर रहा था कुछ वर्टिब्रेट्स लाइक माइस या फिर ह्यूमंस में। इस स्ट्रेन की खास बात ये थी, इसके ऊपर पॉलीसैकेराइड की एक स्पेशल लेयर थी जिसे कैप्सूल कहा जाता था। क्या होता है, जब कोई बैक्टीरिया किसी भी होस्ट को इन्फेक्ट करता है तो वहाँ की फैगोसिटिक सेल्स एक्टिवेट हो जाती हैं और उस फॉरेन material को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करती हैं। क्योंकि इसके ऊपर ये पॉलीसैकेराइड की कैप्सूल लेयर प्रेजेंट थी, तो वो उस फैगोसिटिक सेल्स को डिनाई करता है और अपना डिजीज निमोनिया दिखाने में सक्षम होता है। इस स्ट्रेन की एक खास बात और थी, जब इसे किसी कल्चर मीडियम पर ग्रो कराया जाता था तो इसकी जो कॉलोनीज अपीयर होती थी, यानी कि जो इसकी मॉर्फोलॉजी थी, वो काफ़ी स्मूथ टाइप की थी, इसीलिए हम इसे एस स्ट्रेन या फिर स्मूथ स्ट्रेन भी कहते हैं। बात करते हैं सेकेंड स्ट्रेन की, एविरुलेंट स्ट्रेन। एविरुलेंट स्ट्रेन में क्या था, वो पॉलीसैकेराइड की जो स्पेशल लेयर थी विरुलेंट वाली, वो इसमें नहीं थी और ये किसी भी प्रकार का डिजीज काज नहीं कर पा रहा था, क्योंकि जब पॉलीसैकेराइड की लेयर नहीं होगी, वो किसी होस्ट में एंट्री करेगा तो उसकी होस्ट की जो फैगोसिटिक डब्ल्यूबीसी सेल्स होती हैं वो उसे आसानी से डिस्ट्रॉय कर सकती हैं और उसे नष्ट कर सकती हैं। और इस बैक्टीरिया की खास बात ये थी, जब इसे कल्चर मीडियम में ग्रो कराते थे तो इसकी जो कॉलोनीज अपीयर हो रही थी वो काफ़ी रफ टाइप की थी, इसीलिए इसे आर स्ट्रेन या फिर रफ स्ट्रेन भी कहते हैं। आगे से मैं वीडियो में विरुलेंट स्ट्रेन को एस स्ट्रेन और ए विरुलेंट स्ट्रेन को आर स्ट्रेन बोलूँगा। ग्रिफिथ ने इन दोनों स्ट्रेन्स के कुछ सीरोटाइप्स का यूज किया था, जैसे कि सीरोटाइप क्या होता है, कोई भी बैक्टीरिया या फिर किसी एक स्पीसीज के अंदर जो वेरिएशंस होते हैं उनकी वजह से जो अलगाव होता है वो सीरोटाइप कहलाता है। जैसे मान लीजिए कोई वेरिएशन है किसी बैक्टीरिया के अंदर, कोई डिफरेंट एक स्पीसीज है स्मूथ स्ट्रेन वाली, उसके अंदर कुछ चेंजेज हैं तो उसको फर्स्ट कर दिया गया, सेकंड वाले के अंदर कुछ अलग अलग चीज़ है उसको सेकंड कर दिया गया, ऐसे करके कुछ सीरोटाइप्स बना लिए गए। तो एस स्ट्रेन का उन्होंने थर्ड सीरोटाइप और आर स्ट्रेन का उन्होंने सेकंड सीरोटाइप यूज किया, क्योंकि आर स्ट्रेन जब ग्रो कराते थे रफ कॉलोनी मिलती थी, यानी उसकी मॉर्फोलॉजी रफ थी, उसके ऊपर कोई कैप्सूल नहीं थी, इसलिए वो कोई भी डिजीज़ काज नहीं कर पा रहा था, एविरुलेंट टाइप का था। एस स्ट्रेन यानी कि उसकी मॉर्फोलॉजी स्मूथ थी, उसके ऊपर एक पॉलीसैकेराइड की स्पेशल लेयर थी जिसकी वजह से वो एक डिजीज़ काज कर पा रहा था, निमोनिया, इसीलिए उसे विरुलेंट स्ट्रेन कहा गया। ग्रिफिथ अपने एक्सपेरिमेंट को फोर स्टेप में परफॉर्म किया था। पहले स्टेप में बात कर लेते हैं पहले स्टेप की। पहले स्टेप में उन्होंने आर स्ट्रेन को, यानी कि जो एविरुलेंट था, कोई भी लेयर नहीं थी उसके ऊपर, उसको इंजेक्ट किया माइस में और पाया कि माइस सर्वाइव कर रहा है, जिंदा है। सेकेंड स्टेप में उन्होंने एस स्ट्रेन यानी कि जो स्मूथ स्ट्रेन था, पॉलीसैकेराइड की वाल थी, फैगोसिटिक सेल उसे डिस्ट्रॉय कर नहीं पाएंगी, वो इंजेक्ट किया माउस में और आसानी से वो माउस की डेथ काज कर दे रहा था निमोनिया से। फिर उसके बाद थर्ड स्टेप में उन्होंने इसी एस स्ट्रेन को हीट किल्ड किया। हीट किल कहने का मतलब ये एक प्रोसेस है जिसकी वजह से न्यूक्लिक एसिड को छोड़कर सारी की सारी सेल्स यानी कि पॉलीसैकेराइड, प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट जो भी उसके अंदर मटेरियल है वो उसे डिस्ट्रॉय कर देते थे हीट किल्ड से। और जब उसे इंजेक्ट किया माउस में तो माउस सर्वाइव कर गया, क्योंकि पॉलीसैकेराइड वाल वगैरह तो डिस्ट्रॉय हो चुकी हैं, फैगोसिटिक सेल्स आसानी से वर्क कर पाएंगी और उसको नष्ट कर पाएंगी और ये माउस आसानी से वो सर्वाइव कर पाएगा। बात करते हैं सबसे लास्ट और सबसे इम्पॉर्टेंट स्टेप की। उन्होंने थर्ड स्टेप वाला यानी कि हीट किल्ड एस स्ट्रेन और फर्स्ट स्टेप वाला यानी कि आर स्ट्रेन को लाइव उन्होंने जब इंजेक्ट किया माइस में दोनों को मिक्स करके तो पाया कि माउस की डेथ हो गई। ये काफ़ी सरप्राइजिंग था क्योंकि heat killed S strain singly जब उसे माउस में इंजेक्ट किया जा रहा था तो माउस सर्वाइव कर रहा था और आर स्ट्रेन को सिंगली जब इंजेक्ट किया जा रहा था माउस में तब भी माउस सर्वाइव कर रहा था। लेकिन जब इसको दोनों को मिक्स करके इंजेक्ट किए माइस में तो माइस की डेथ हो गई।
कहने का मतलब उन्होंने इससे ये कंक्लूड किया कि जो एस स्ट्रेन के अंदर जो न्यूक्लिक एसिड बचा था वो, हालांकि उन्होंने ये टर्म नहीं दिया था कि वो न्यूक्लिक एसिड ही है, लेकिन उन्होंने बताया कि एस स्ट्रेन के अंदर कुछ कंपोनेंट्स थे जो कि ट्रांसफ़र हुए आर स्ट्रेन में और उसको एस स्ट्रेन यानी कि विरुलेंट स्ट्रेन में कन्वर्ट कर दिए। इसी प्रोसेस को उन्होंने Transformation experiment कहा, यही कंक्लूड किया और कहा कि जो एस स्ट्रेन का जो कंपोनेंट था वो आर स्ट्रेन में कन्वर्ट हो रहा है, एस स्ट्रेन का जो कंपोनेंट था वो आर स्ट्रेन में जा रहा है और उसे विरुलेंट बनाने का काम कर रहा है। ये जो प्रोसेस थी Transformation की, ये जो प्रोसेस थी ट्रांसफ़र की, इसे उन्होंने Transformation कहा। और जो एस स्ट्रेन के अंदर जो कंपोनेंट था न्यूक्लिक एसिड डीएनए, बाद में इसे पता लगाया गया कि वो न्यूक्लिक एसिड ही था, लेकिन जो कंपोनेंट था, जो प्रिंसिपल कंपोनेंट था, उसको उन्होंने ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल टर्म दिया। हालांकि बाद में इन्हीं के एक्सपेरिमेंट को एक्सटेंड किया गया अदर साइंटिस्ट के द्वारा और उस ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल को बताया गया कि वही वो डीएनए न्यूक्लिक एसिड है। होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और जिनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है उन तक ये वीडियो पहुंचाएं। Thank you so much.